Dear students, welcome back. आज चर्चा कर रहे हैं Pandita Ramabai Saraswati, extraordinary lady nineteen century की, जिनको भुला दिया गया इतिहास में। आज उनको रिसरेक्ट किया जा रहा है, रिकवर की जा रही है, उनकी लिगेसी को समझने की कोशिश की जा रही है, जस्ट लाइक मैरी वोल्स्टनक्राफ्ट कि क्या उन्होंने मैसेज दिया gender issues पे और कैसे वुमेन कॉज को जो है मेन स्ट्रीम में लाई वो सबसे लड़के, और जिसके लिए कि उनको पनिशमेंट मिला। हम लोग ये सबको देखने की कोशिश करेंगे इस एक्स्ट्राऑर्डिनरी लेडी के जीवनी से कि क्या उन्होंने किया, क्या वो थी और क्या उन्हें झेलना पड़ा। Pandita Ramabai, first women feminist of modern India. यदि हम पास्ट ईयर्स क्वेश्चन सिलेबस देखें, बहुत आसान है। Pandita Ramabai जेंडर थीम पे है, 2019 मैं पढ़ नहीं रहा हूं, लेकिन इनका कंट्रीब्यूशन क्या है gender issues पे ये पूछा जा रहा है, कैसे उन्होंने कास्ट और gender issues के को हाईलाइट किया वो उस पर एग्जामिन करना है, और कैसे उनके जो उनका जो लाइफ चॉइस है या राइटिंग है वो खुद जो है आईना बन गया कि वुमेन की और जेंडर की इशू क्या है और उससे क्या उन्होंने मैसेज दिया कि वुमेन कंडीशन को कैसे इंप्रूव करना चाहिए, क्वेश्चन है, और gender issues पे नोट लिखने भी आया है। So let us begin this fascinating discussion. आइए सबसे पहले एज यूजुअल देखते हैं life and time of Pandita Ramabai Saraswati. मैंने आपको हर पॉलिटिकल थिंकर के life and time के बारे में पांच सात मिनट में बताया है, लेकिन ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेडी की लाइफ डिफरेंट है क्योंकि ये खुद बयान करते हैं कि वो क्या थी, किन वैल्यूज के लिए वो स्टैंड करती थी, उनके प्रिंसिपल्स क्या थे, उनके लाइफ चॉइसेस क्या थे, क्या स्ट्रगल उनके लाइफ में थे और क्या उनके थॉट्स थे। इनफैक्ट ये पूरा उनकी जो लाइफ है वो पूरा मिरर है, आप खुद देख सकते हैं उनमें उनके थॉट्स को, प्रिंसिपल को। इसलिए पहली बार मैं तीन स्लाइड में इसको दे रहा हूं, थोड़ी डिटेल्ड है लेकिन उससे कई चीजें हम ड्रॉ कर पाएंगे कि ये क्या थी, इन्होंने क्या किया और इनकी क्या सोच थी इनके life and time से। सो, इनका जन्म अठारह सौ अंठावन में एज रमा डोंगरे हुआ था, जो उनका मेडन नेम था रमा डोंगरे था। ये कर्नाटका डिस्ट्रिक्ट केनारा, कर्नाटका के केनारा डिस्ट्रिक्ट में उस समय मैसूर राज कहलाता था, बहुत बड़ा था अभी के कर्नाटका में। मराठी थी, चितपावन ब्राह्मण परिवार से आती थी जो बहुत हाई कैटेगरी के ब्राह्मण माने जाते हैं। उनके जो फादर थे अनंत शास्त्री डोंगरे, वो एक संस्कृत स्कॉलर थे जो उस समय ब्राह्मण्स होते थे, और वो जो अपनी लिविंग थी, जो अर्निंग थी, लाइवलीहुड, वो भी एकदम टिपिकल एक संस्कृत स्कॉलर कैसा करते थे। वो घूम घूम के टीचिंग करते थे और नरेट करते थे पुरानी की स्टोरीज को, तो बिल्कुल जो पंडितों का काम होता है। लेकिन वो फैमिली जो है वो नॉन कन्फॉर्मिस्ट थी, मतलब नॉर्मल ट्रेडिशनल ऑर्थोडॉक्स फैमिली नहीं थी। उनके फादर एकदम हट के थे। उन्होंने अपनी पहली पत्नी को संस्कृत की शिक्षा देनी चाहिए, जो उस समय में समझिए पाप था। उनकी पत्नी ने विरोध किया। उनकी पहली पत्नी के मृत्यु के बाद उन्होंने दूसरी शादी की, जो पत्नी तैयार हुई संस्कृत सीखने के लिए, जो मदर बनी Pandita Ramabai की। उन्होंने Pandita Ramabai को बिल्कुल बेटे की तरह संस्कृत और शास्त्रों का अध्ययन कराया, अपने बेटों की तरह, बेटों को भी बेटियों को भी, और Pandita Ramabai को इसलिए इक्वल शिक्षा मिली जो उसके ब्रदर को मिली। और यही शिक्षा उनके पूरे जीवन भर की पूंजी बन गई और सब कुछ जो उन्होंने अचीव किया उसी संस्कृत शास्त्र और संस्कृत लैंग्वेज के जो शिक्षा जो उसके फादर ने सबसे लड़ के दिया। लेकिन इसके लिए क्या हुआ कि अपनी पत्नी को, अपने बच्चे को आप संस्कृत पढ़ा रहे हो, शास्त्र पढ़ा रहे हो, जो हमारे नॉर्म के खिलाफ है, उनको कास्ट से बाहर निकाला गया, उनको रिडिकुल किया गया, उनको गांव के बाहर रहना पड़ा। एक तरह से वो आउटकास्ट के जैसे उन्होंने अपनी लाइफ जी। समझिए क्या हालत थी उस समय में। उस समय का जो परि-, परिवेश था या एनवायरनमेंट था, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हो जाती है 1885 में। इंडियन नेशनलिज्म जो है वो शेप ले रहा था, कॉन्शियसनेस जो राष्ट्रीयता की थी भावना जग रही थी। अभी गांधी जी सीन पे नहीं आए हैं। इन बंगाल में, बंगाल में ब्रह्मो समाज था, राजा राम मोहन राय का आपको याद है, केशव चंद्र सेन अब संभाल रहे थे। मुंबई में प्रार्थना समाज था रानाडे का, महादेव गोविंद रानाडे, ये सब सोशल रिफॉर्मर थे जो वुमेन के लिए भी काम करते थे। लेकिन इन सब का ये था कि दायरा भाई तो वही रहना है जो हिंदू नॉर्म है, सोशल कस्टम है, जो रिलीजियस टेक्स्ट बोलते हैं, मनुस्मृति बोलते हैं, पैट्रियार्की का जो नॉर्म है। हाँ, लेकिन ठीक है, वुमेन को भाई आगे बढ़ाना है, इनको इमेंसिपेट करना है एज एन ऑब्जेक्ट। ये वो कभी नहीं सोच पा रहे थे कि वुमेन खुद सब्जेक्ट बन के अपने हाथों में अपने मुक्ति का जो है वो कार्य ले लेगी। ये उनके समझ से परे था। उन्होंने जो है संस्कृत की अध्ययन किया, मराठी, कन्नड़ा तो जानती थी, अंग्रेजी और 7 भाषाओं का उन्होंने अध्ययन किया। आप समझिए उनकी जो कैरियर थी, जो लाइफ, आप कहिए लाइवलीहुड, मल्टीपल किया। शुरू में वो घूम घूम के अपने पिता की तरह संस्कृत का लेक्चर देती थी, पुरानी की स्टोरीज बांचती थी जो उनके पिता ने सिखाया था। बाद में वो टीचर बनी, एजुकेशनलिस्ट बनी, ऑथर, मल्टीपल बुक उन्होंने लिखा। हम लोग देखेंगे सोशल रिफॉर्मर एट पार, मतलब उस तरह का सोशल रिफॉर्मर वुमेन के लिए कोई नहीं था, अभी भी बहुत मुश्किल है। फर्स्ट फेमिनिस्ट बनी इंडिया की वो वुमेन फेमिनिस्ट, पॉलिटिकल वर्कर बनी और क्रिश्चियन मिशनरी चलाया सालों सालों तक। उनको पंडिता की उपाधि जो है, और पंडिता और, और सरस्वती, ये दोनों की उपाधि उनके संस्कृत और शास्त्र के नॉलेज को देखते हुए कलकत्ता यूनिवर्सिटी ने 1878 में दिया। उनको ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट ने कैसर इन हिंद, कैसर ए हिंद बहुत बड़ा गोल्ड मेडल होता था, गांधी जी को भी मिला था, ये 1990 में उनको मिला, वो पहली महिला, भारतीय महिला बनी।
She also attended the Indian National Congress session of 1889। उन्होंने इसको समझिए, वो पहली महिला थी जो कि 11 और महिलाओं के साथ उन्होंने कांग्रेस का सेशन अटेंड किया। उन्होंने पहल थर्ड जो है नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस होता था जो रानाडे जी ने स्थापित किया था अठारह सौ सतासी में, उस पर वुमेन की भी चर्चा होती थी, उसके थर्ड सेशन में वो भाग लिया था। उनकी किताबों में यदि आप देखें तो सबसे जो प्रमुख है वो ये सेकेंड नंबर पे है। पहले नंबर पे जो है स्त्री धर्म नीति उन्होंने लिखा था, लेकिन वो एक तरह से जस्ट कुछ पैसे मिले कि इंग्लैंड जा सके उसके लिए लिखा था, वो उनकी पूरी सोच नहीं थी, एक इमेच्योर सोच थी। Moral for women in English उन्होंने लिखा था, मराठी में उसको ट्रांसलेट किया गया था अठारह सौ बिरासी में। लेकिन उनकी जो रियल जो रचना आई वो हाई कास्ट हिंदू वुमेन, जिन्होंने उनको पूरे दुनिया में फेमस कर दिया। इसके कई भाषाओं में ट्रांसलेशन हुआ, 1887 में लिखा, या अमेरिका में छपा था, पहले उन्होंने मराठी में लिखा, बाद में उसका ट्रांसलेशन हुआ। इसको अनऑफिशियल इंडियन फेमिनिस्ट मैनिफेस्टो भी कहा जाता है। It was the first book published in English by an Indian woman. और इसके अलावा उन्होंने लास्ट के अपने जीवन के जो कई साल लगा दिए, बाइबल को उन्होंने जो है अपने मदर टंग मराठी में ट्रांसलेट किया हिब्रू और ग्रीक से। समझिए क्या उनका रेंज था। तो इनको यदि आप इस बाएं दाहिने साइड में देखिए तो कुछ और इंफॉर्मेशन मैंने दिया है। Pandita Ramabai सरस्वती आप देख सकते हैं अठारह सौ अंठावन से 1922, छोटा सा life, first feminist of modern India इनको कह सकते हैं। उनके अदर बुक्स मैंने लिखे हैं, आप जस्ट पढ़ लीजिएगा कंपटीशन के लिए। उन्होंने जो तीन सोसाइटी खोले वो भी मैं नहीं पढ़ रहा हूं आगे, क्योंकि इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट शारदा सदन और मुक्ति मिशन है। उन्होंने एक स्कूल भी खोला था गुलबर्गा में। सो, ये जो है उनका लाइफ टाइम का फर्स्ट स्लाइड है। अब हम लोग आगे थोड़ा और देखेंगे। यदि हम लोग ब्रीफ अकाउंट देखें उनके लाइफ जर्नी और लाइफ चॉइसेस का, उन्होंने किस तरह से लाइफ को अपनाया और क्या स्ट्रगल था और क्या एक्स्ट्राऑर्डिनरी लाइफ था और उससे क्या लेसन मिलता है उनके थॉट का। यदि हम, मैंने इसको कई भागों में बांटा है, एक मिनी रिसर्च के तौर पे आपको बहुत मुश्किल से इस तरह से मिलेगा। Let us discuss this fascinating journey of life of Pandita Ramabai. इनका चाइल्डहुड जो है वो और कैसे वो जो अनाथ हो जाती हैं अपने भाई के साथ और फिर भटकती हैं छह साल तक, ये पीरियड यदि लीजिए फर्स्ट ट्वेंटी इयर्स, तो यहाँ पे पेरेंट जो है इनके, आपने देखा कैसे ग्रेट थे कि अपने बच्चे बच्ची को उस समय में संस्कृत शास्त्रों की शिक्षा मर्दों के जैसा उन्होंने दिया, कोई भेदभाव नहीं किया, वो उनके लिए जीवन भर की पूंजी बन गई। लेकिन वो प्यारे माता पिता जो है केवल जब 16 साल की थी अकाल में मृत्यु हो गया। आपको लगता हो अकाल में क्या भूख से मर गए? भूख से कोई नहीं मरता, अकाल के साथ में कई बीमारियां हो जाती हैं, प्लेग एंड अदर्स, उस बीमारियों में लोग जो है वो मरते हैं। तो इनके माता पिता दोनों मर गए, इनके, इनके कई भाई बहन मर गए, छह थे, केवल दो, ये और श्रीनिवास, ये दोनों जिंदा बचे। दोनों भाई बहन घर छोड़कर निकल चुके क्योंकि इनको पिता ने समझाया था कि घूम घूम करके तुम शास्त्र पढ़ सकते हो, पुराण की कथा बांट सकते हो। इस तरह से उन्होंने अपना जीवन यापन किया। छह साल तक वो पूरे भारतवर्ष में घूमते रहे और पूरा नाम कमाया।
बंगाल के पंडितों को इसका पता लगा कि अरे कोई एक लेडी है जो संस्कृत में जो है लेक्चर देती है, बांचती है पुराण, तो उनको बुलाओ। और ब्रह्म समाज के निमंत्रण पे वहां केशव चंद्र सेन थे, वो जाती हैं कलकत्ता। कलकत्ता में उनकी लाइफ बदल जाती है क्योंकि उनको वहां बहुत इज्जत मिलती है। वहां पे कलकत्ता यूनिवर्सिटी उनको पंडिता और सरस्वती का सम्मान देते हैं, उनका नाम बदल जाता है, वो Pandita Ramabai सरस्वती कहलाने लगती हैं। वहीं वो शादी करती हैं बिपिन बिहारी मेधवी से, जो उनके साथी होते हैं, वो वहां पे लॉयर होते हैं, वकील होते हैं और लोअर कास्ट से होते हैं, लेकिन फिर भी ये ब्राह्मण होते हुए उन्होंने शादी की। और ध्यान दीजिए, इन्होंने 22 साल में शादी की, उस समय में जबकि एक मराठी ब्राह्मण लेडी का 8 से 10 साल में शादी होता था। आपको जान के आश्चर्य होगा कि यस, 10 साल में शादी, और इन्होंने 22 साल में, लोग बोलते थे थू थू 22 साल में शादी कर रही है, वो भी लोअर कास्ट से, वो भी अपनी मर्जी से, ये लड़की तो मतलब बिल्कुल जो है बदचलन है। ये समझिए उस समय का हमारा समाज था, ऐसी ऐसी व्यवस्था थी। तो लेकिन आप समझिए उनके जीवन में कष्ट का कोई अंत नहीं था। 1880 में श्रीनिवास उनके एकमात्र जो भाई बचे थे उनकी मृत्यु होती है। उसी साल वो शादी करती हैं मेधवी जी से और दो ही साल में उसके पति का डेथ हो जाता है। अब समझिए कि उनके जीवन में कोई मर्द नहीं है, पिता नहीं है, भाई नहीं है, पति नहीं है, अकेली औरत है और एक नन्ही सी बच्ची है मनोरमा, जो उनको मेधवी से होती है। अब वो अपना कैसे जीवन पालेंगी और कैसे फेमिनिस्ट बनेंगी, आपकी लाइफ देखिए कितनी टफ हो सकती है। वो पुणे लौट के आती हैं, वहां पे कुछ लिबरल जैसे कि रानाडे, जो महादेव गोविंद रानाडे ने और अदर लोगों ने उनको इनवाइट किया कि आप अपने देश में आओ, अपना देश मतलब मराठी हो, ब्राह्मण हो, यहाँ आओ, यहाँ पे तुम कुछ करो वुमेन के लिए। तो वो लौट के आती हैं क्योंकि उनके पत्नी पति की भी मृत्यु हो जाती है, उनका मोह भंग हो जाता है बंगाल से। तो 82 में वो पुणे लौट के आती हैं, वहां पे वो आर्य महिला समाज की स्थापना करती है रानाडा की, रानाडे जी के सहयोग से। रानाडे जी बहुत बड़े सोशल रिफॉर्मर थे, प्रार्थना समाज चलाते थे वो, और उनकी पत्नी जो रमाबाई रानाडे थी, जिनसे कई लोग कंफ्यूज होकर के उनको रमाबाई पंडिता समझते हैं, मैंने यूट्यूब एक वीडियो में देखा, ऐसा नहीं है। उनकी पत्नी का नाम भी जो है रानाडे जी के पत्नी का नाम रमाबाई था, वो भी सोशल वर्कर थी, लेकिन वो पति भक्त थी और हिंदू जो वुमेन का जो दायरा होता है उसके अंदर में रह के ही वो सब कुछ करती थी। वो Pandita Ramabai जैसी रिबेलियन नहीं थी। तो इन सब के सहयोग से उन्होंने आर्य महिला समाज की स्थापना की। आर्य महिला समाज क्या था? एक पूरा फोरम था वुमेन ग्रुप का, जहां पे की चर्चा होती थी चाइल्ड मैरिज पे कैसे हटाया जाए, एजुकेशन कैसे वुमेन का दिया जाए, ये जो इन्फोर्स विडोहुड है, आगे हम लोग देखेंगे ये सब जो बुराइयां हैं उसका भयावह रूप थोड़ा हम लोग देखेंगे महाराष्ट्र में खास करके, इसको कैसे दूर किया जाए, इन सब पे चर्चा होती थी। यहाँ तक उन्होंने रूल बना दिया था कि आर्य महिला समाज के मंच पे या उसके कॉन्फ्रेंस में कोई यदि मर्द आता है तो अपनी पत्नी के साथ आना जरूरी है। देखिए किस तरह का था, वहां केवल औरतों को बोलने की इजाजत दी जाती थी एंड ऑल। उसके अलावा उसी बीच में हंटर कमीशन आया, जो लॉर्ड रिपन जो वायसराय थे, उन्होंने ये कमीशन बनाया था एजुकेशन पे। उस कमीशन में उनको बुलाया गया एविडेंस देने के लिए। एविडेंस देने मतलब कि आप बोलिए आपको क्या चाहिए। सोचिए इतनी बड़ी सम्मान मिली। वहां पे उन्होंने कहा कि मी लॉर्ड, इंडियन मर्द जो हैं औरतों का भला कभी नहीं चाहेंगे, कभी उनको एजुकेशन नहीं देना चाहेंगे कि उनके बराबरी करे। आप एजुकेशन दीजिए वुमेन को, नॉट ओनली एजुकेशन दीजिए, वुमेन को टीचर बनाइए, वुमेन को डॉक्टर बनाइए। वुमेन मर रही हैं क्योंकि वो मर्दों से इलाज नहीं कराना चाहते, वुमेन अशिक्षा में है क्योंकि वो, वो मर्द टीचर उनको समझ नहीं पाते, पढ़ा नहीं पाते। तो इस तरह की बातें उन्होंने जो की थी, जो कि बहुत रिवोल्यूशनरी थी। कई लोगों ने उनकी बुराई की कि आपने ऐसी बात हंटर कमीशन को क्यों कही। और हंटर कमीशन के रिकमेंडेशन पे क्वीन जो है उस समय विक्टोरिया, उन तक ये बात पहुंची और उन्होंने जो है लॉर्ड डफरिन मूवमेंट चलाया, जिसके तहत कि काफी काम जो है वुमेन के मेडिकल हेल्प के लिए और टीचर्स ट्रेनिंग के लिए की गई। तो समझिए इतनी बड़ी उन्होंने काम किया उस समय में, इक्कीस बाईस साल तेईस साल की उम्र में। उन्होंने जो है वहां पे एक किताब लिखी, स्त्री धर्म नीति। ये एक तरह का समझिए, जैसे मुकेश जब गाना गाना शुरू किए थे तो सहगल की आवाज में गाते थे, या लता मंगेशकर नूर जहां की आवाज में गाती थी, इस टाइप की बात थी। ये इनका अपना सुर नहीं था। यदि आप स्त्री धर्म नीति के बारे में पढ़ेंगे तो ये कहती हैं कि भाई हाँ, पति की सेवा करो, घर के काम सीखो, अपना मोरल एथिकल डेवलपमेंट करो, लेकिन जो तुम्हें कहता है समाज वही करो, इस तरह की बातें थी। ये उनका अपना विचार नहीं था, लेकिन उनको कुछ पैसे चाहिए थे, उनको इसमें इंग्लैंड जाना था। लेकिन इसमें भी बहुत एक रेडिकल बात उन्होंने कही थी कि यदि कमजोर माता है तो उसका संतान कमजोर होगा, और यदि संतान कमजोर होगा पूरा जनरेशन कमजोर होगा और नेशन कमजोर होगा, इसलिए औरतों को इज्जत मिलनी चाहिए, बराबरी मिलनी चाहिए। ये सब बात थी इसमें, लेकिन अधिकतर जो है वो एक बहुत ही कन्फॉर्मिस्ट टाइप का था। जैसे उस समय के लिबरल मर्द सोचते थे औरतों के इमेंसिपेशन, लिबर्टी, इक्वलिटी के बारे में, उस टाइप की बातें स्त्री धर्म नीति में थी। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। तो ये इनका जो है पार्ट था पुणे में। अब क्या होता है, उनको थोड़ा मोह भंग होने लगता है। वहां पे जो पुणे का समाज है, ब्राह्मण समाज, वो उनको थोड़ा तिरस्कार करने लगता है हंटर कमीशन एंड अदर्स के चलते, महिला आर्य महिला समाज के चलते उनको लगता है कि यहाँ कुछ होने वाला नहीं है। वो इंग्लैंड जाके डॉक्टरी पढ़ना चाहती हैं, इसके लिए उनको पैसे चाहिए थे, स्त्री धर्म नीति लिखा। अब वो क्रिश्चियन मिशनरी के संपर्क में आते हैं, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी, वो उनको बोलती है कि ठीक है तुमको हम पैसे देंगे, वहां तुमको रखेंगे और वहां डॉक्टरी की शिक्षा देंगे, तुम वहां मराठी पढ़ाना उन नन्स को जिनको के बाद में हमें इंडिया लाना है अपने मिशनरी में। तो इस तरह से वो जो है इंग्लैंड जाती हैं 1983 में। अब उनकी कहानी जो है पूरी टर्न ले लेती है। अब आगे देखते हैं। इंग्लैंड विजिट उनका तीन साल का होता है। अठारह सौ तिरासी मनोरमा अपनी छोटी बच्ची को लेकर के जाते हैं, लेकिन उनका जो सपना है डॉक्टर बनने का वो चकनाचूर हो जाता है। उनको एक बहरेपन की जो है इलाज से पता लगता है कि वो बहरी हो रही हैं और इसके चलते उनको एडमिशन नहीं मिलता वो ऑक्सफोर्ड में।
लेकिन फिर भी वो काफ़ी चीज़ें पढ़ती हैं और जो साइंस टाइप की जो चीज़ें होती हैं, बायोलॉजी एंड अदर्स, वो पढ़ती हैं। डॉक्टर तो बन नहीं पाती हैं। उनके वहाँ पे एक क्या होता है, उनकी बच्ची को जो है पालने के लिए वो जो जो नन्स का जो ग्रुप जहाँ वो गई थी क्रिश्चियन मिशन में, वांटेज जो होम था, वो सबने ज़िम्मेदारी ली मनोरमा की, क्योंकि ये काफी टूर करती थी, लेक्चर करती थी, पढ़ाती थी, मराठी मराठी पढ़ाती थी सिस्टर्स नन्स को वहाँ पे। उसी में उन्होंने वहाँ पे क्रिश्चियनिटी अपना लिया, जिसकी इंडिया में बहुत घोर निंदा हुई। लोगों ने कहा ये तो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट है, क्योंकि जाते हुए उन्होंने सबको प्रॉमिस किया था अपने समाज को कि ये क्रिश्चियनिटी नहीं अपनाएँगे, लेकिन ये धीरे धीरे बहुत क्लोज होती जा रही थी क्रिश्चियनिटी से, और इनका नाम बदल के हो गया मेरी रामा। वैसे इन्होंने कभी इस नाम को अपनाया नहीं, इन्होंने कभी क्रॉस नहीं पहना, कभी वो ड्रेस नहीं पहना, ये हमेशा इंडियन के जैसा रही और इंडियन जैसा ही बिहेव किया, लड़ाई करती रही हमेशा कि मनोरमा, इनफैक्ट इनके और क्रिश्चियन मिशनरी में लड़ाई हुआ। वो वांटेज जो मिशन था वो चाहता था कि मनोरमा को वो खुद पाले एक क्रिश्चियन के तौर पे, उस कस्टडी को लेने के लिए लंबी लड़ाई की। इन्होंने कहा नहीं, मनोरमा मेरी बेटी है, वो इंडियन इंडियन के बीच में पलेगी, इंडियन जैसा पलेगी। इन्होंने क्रिश्चियनिटी को केवल इनका कहना था कि हमने अपने स्पिरिचुअल सोलास के लिए अपनाया है। और दूसरा जो लोग कहते हैं कि इनको चूंकि फंड चाहिए था, एक क्रिश्चियन नेटवर्क उस समय बहुत बड़ा था अमेरिका यूरोप में, उससे इनको अपना ऑर्गेनाइजेशन चलाना था वुमेन के काम के लिए, इन दोनों पर्पस इन्होंने क्रिश्चियनिटी को अपनाया था। लेकिन कल्चरली ये हमेशा इंडियन बनी रही, इंडियन रूट में ही रही, इंडियन के लिए इन्होंने काम किया, इंडियन जैसा ही ये रही। तो ये इनका जो है यहाँ क्रिश्चियनिटी में कन्वर्सन होता है। वहाँ से वो अमेरिका जाती हैं, वहाँ उनकी लाइफ पूरी तरह और बदल जाती है। 1886 में अमेरिका जाती हैं, वहाँ वो फंड रेजिंग मिशन चलाती हैं। बेसिकली उनको बहुत पैसे चाहिए थे अपने एसोसिएशन सोसाइटी बनाने के लिए, जिसमें कि वो विडो और ऑर्फेंड औरतें और बच्चों इन सब का ध्यान रख सकें जो अकाल में मर रहे हैं, जैसे उनके पिता और ये मर गए थे, और खास करके जो हाई कास्ट हिंदू विडो है उनकी इमेंसिपेशन के लिए, उसको ट्रेनिंग के लिए उनको बहुत पैसे चाहिए थे। तो उसके लिए वो पूरी अमेरिका में घूमती रही दो साल तक, वहाँ जा जाके लेक्चर देती रही, इंडिया के बारे में बताती रही, बहुत पॉपुलर हो गई। उसी टाइम में जो है वहाँ पे विवेकानंद भी लेक्चर देने पहुँचे थे शिकागो में 1893 में। दोनों में थोड़ा टकराव होता है, विवेकानंद की बुराई भी करते हैं, ये सब भी चलता है। वहाँ रमाबाई एसोसिएशन बोस्टन में बनता है, जो कि रमाबाई को हेल्प करने के लिए बना। ये लाइफ लॉन्ग हेल्प करता रहा, इनफैक्ट उनके मरने के बाद तक वो रमाबाई एसोसिएशन रहा और हेल्प करता रहा। वहाँ पे उन्होंने अपनी सबसे फेमस बुक लिखी थी हाई कास्ट हिंदू वुमेन, इससे ये बेस्ट सेलर बनी वहाँ पे। इसमें उन्होंने पूरे ग्राफिक चित्रण किया कि एक हाई कास्ट मतलब ब्राह्मण, इनका ये कहना था कि जो लोअर कास्ट की औरतें हैं वो थोड़े कम मिजरेबल कंडीशन में है, वो बाहर शादी भी कर लेती हैं विडो होने के बाद, वो लाइवलीहुड भी घर में काम करती हैं, तो उनका अपना इकोनॉमिक इंडिपेंडेंट रहता है, अभी भी वैसा है। लेकिन हाई कास्ट जो हिंदू वुमेन है उनका कहना था कि उनकी लाइफ तो हेल है मैरिज में, और जब वो विडो हो जाए तो समझिए कि वो तो मृत्यु से भी बदतर है, इसलिए वो सती भी हो जाती हैं। तो इस टाइप का उन्होंने ग्राफिक पिक्चर दिया था और ये भी बताया था कि क्या करना चाहिए, हम लोग आगे देखेंगे। और उन्होंने आह्वान किया था अपने क्रिश्चियन सिस्टर्स का कि आप इंडिया के उन पुअर मजलूम औरतों के लिए जो है, मजलूम औरतों के लिए आप कुछ कीजिए, आप फंड दीजिए हमें। तो ये फंड रेजिंग था, इनको बहुत पैसे मिले रमाबाई एसोसिएशन के थ्रू, इतना ज्यादा कि वो जो है वो खोल पाई शारदा सदन, जो उनका ड्रीम था। तो वो लौट करके 89 में पुणे आ जाती हैं, वहां पे अपनी ऑर्गेनाइजेशनल स्किल दिखाती हैं, वहां वो शारदा सदन खोलती हैं। ये एक लवली होम था हाई कास्ट हिंदू वुमन के लिए। आ, लेकिन इसमें शर्त क्या था, ये रमाबाई एसोसिएशन द्वारा फंडेड था, केवल 10 साल के लिए था। शर्त ये था कि केवल हाई कास्ट हिंदू वुमेन होगी। ये बिल्कुल गलत है मेरे अनुसार से, लेकिन फिर भी दूसरा कि यहाँ क्रिश्चियन उनको कन्वर्ट नहीं किया जाएगा, ये एकदम बिल्कुल सेकुलर होगा, ये कहना था अमेरिका का। तो ये दोनों चीजों पे विवाद हुआ, हम लोग देखेंगे इस पे। 10 साल के लिए केवल फंडिंग थी, याद रखिएगा। शारदा सदन बहुत फेमस हो गया, उसकी जो विडो थी उनसे मिस्टर कार्वे जो कि बहुत बड़े एक सोशल रिफॉर्मिस्ट थे, उन्होंने वहां की विडो से शादी भी किया था। तो काफी वहां पे औरतें आने लगी और इनका फेम काफी फैलने लगा और इनकी क्रिटिसिज्म भी काफी होने लगी कि ये क्रिश्चियन मिशनरी का हेल्प लेके करती हैं, लोग कहने लगे कि कन्वर्सन करती हैं, उस पर बहुत विवाद हुआ। वहां से एक इंक्वायरी कमेटी बैठी अमेरिका से, उन्होंने इनको एब्जॉल्व किया, लेकिन इनकी रेपुटेशन पूरी मिट्टी में मिल चुकी थी। ये बहुत दुखी हुई और इस तरह से जो है 1898 में फिर अमेरिका जाती हैं, क्योंकि 10 साल का पीरियड खत्म हो रहा था। इनका विचार था कि और कुछ बड़ा करें। इन्होंने बहुत सारे जमीन खरीदे थे पुणे से करीब 40 किलोमीटर दूर खादे केद गांव में, केद गांव में, तो वहां पे ये अपना शिफ्ट करना चाहती थी। वहां वो मुक्ति मिशन चालू करना चाहती थी, जो बहुत बड़ा सा एक मिशन था। वहां पे केवल और लेडीज ही नहीं, विडो ही नहीं, लेकिन ऑर्फेन चाइल्ड और जो अकाल में, प्लेग में जो जो लोग मर रहे हैं, चाहे वो किसी भी सेक्स के हों, जाति के हों, उन सबको लाना, उनकी सेवा करना, उस टाइप का उनका प्लान था। उसके लिए उनको बहुत पैसे चाहिए था। इस बार उन्होंने जो है सब कुछ खत्म कर दिया। अपना जो कंडीशन था कि इसमें कन्वर्सन नहीं होगा और इसमें केवल हाई कास्ट आएगी, इन्होंने कहा कि सिंपली भाई ये हमारा क्रिश्चियन मिशनरी का वर्क है, इसमें जो भी आएंगे उनको क्रिश्चियन होना ही पड़ेगा, कन्वर्ट होना पड़ेगा। एक तरह से क्रिश्चियन मिशनरी का उन्होंने एकदम सीधा ओपनली जो है काम करना शुरू कर दिया। मुक्ति मिशन में उन्होंने शारदा सदन को मर्ज कर दिया और लास्ट में जीवन भर उसी पे जो है अंत में काम करती रहे। वो शांति से, एक तरह से उनका लाइफ बहुत ही स्थिर और शांत हो गया था। उन्नीस सौ से 1920 देखे तो कोई खास नहीं था, केवल उसमें बाइबल का ट्रांसलेशन कर रही थी और मुक्ति मिशन को बहुत बढ़ा रही थी। आज भी मुक्ति मिशन जो है आप जा सकते हैं, बहुत बड़ा है और बहुत उसकी शाखाएं हैं और बहुत सारा चीज चल रहा है। इवन वर्ल्ड ओवर में उसकी जो है बातें होती है, उसको सपोर्ट मिलता है। तो ये इनकी जो है brief account of life journey and choice है। आप समझ सकते हैं कि किस टाइप का लाइफ इन्होंने जिया। अगली स्लाइड में हम लोग इस पर थोड़ी और चर्चा करें।
अब तक के डिस्कशन से आप समझ गए होंगे किस किस टाइप का एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और अनकन्वेंशनल, अनकम्प्रोमाइजिंग लाइफ इन्होंने जिया, लेकिन इट वाज वेरी मॉडर्न। यदि आप मॉडर्न को यदि आप परिभाषित करें, मैंने आपको सिखाया है, बहुत हट के था। यदि मॉडर्न को आप हट के लेते हैं, अप टू डेट था, वो उस तरह का था जो कि आज भी इंडिया की औरतें ड्रीम कर सकती हैं कि वो पूरा दुनिया घूमेंगी और अपनी अपनी खुद सोसाइटी बनाएंगी जिसका हेड बनेंगी, बुक्स लिखेंगी, उनके जीवन में कोई मर्द नहीं होते हुए भी टोटली सेल्फ रिलायंट रहेंगी। कितनी औरतें आज भी कर पाती हैं। तो ये ऐसा लाइफ था। She was given equal right to education by her parents. समझिए क्या बात थी, उनके पिता में क्या थी। वह बार बार कहती थी कि मैं अपने पिता के मिशन पे हूं, जिन्होंने अपनी पूरी जीवन दे दी, पूरे समाज से लड़के अपनी बेटी को शिक्षा दिया, वही जो है मेरा मिशन है कि मैं पूरी औरतों को शिक्षा दूंगी, उनको मुक्त करूंगी। तो ये था। उन्होंने संस्कृत सीखा, शास्त्र का अध्ययन किया, जो उस समय में वर्जना था, मतलब टैबू था इंडियन वुमेन के लिए, पाप था कि तुमको नरक मिलेगा, उसको उन्होंने जो है किया अपने पिता और अपने माता के सहयोग से, और वो पंडिता बनी, फर्स्ट पंडिता। उन्होंने 22 साल में शादी किया, मैंने बताया, जबकि वहां दस से नौ से दस साल में जो है मराठी पंडित या ब्राह्मण औरतों की शादी मस्ट थी, कि मतलब प्री प्यूबर्टी, जब जिससे पहले कि आपका मेंस्ट्रुएशन लेडीज का हो उससे पहले उसकी शादी कर देनी है, ये उस समय प्रचलन था चाइल्ड मैरिज का, ये हाल था। और उन्होंने 22 साल में किया। लोग उसमें समझिए कि किस टाइप से ताना कसते होंगे। अपनी चॉइस से किया, किसी की मर्जी नहीं, और एक उस आदमी से किया जो कि उससे लोअर कास्ट से थे। समझिए किस तरह से उन्होंने वर्जनाओं को जो है, या जो जो बाउंड्री थे, जो कस्टम, सोशल कस्टम जिसको कि वो सड़ा गला मानते, उसको किस तरह से उन्होंने उखाड़ के फेंका अपने लाइफ में। Instead of living conventional widow, उस समय की विडो जो है सड़ मुड़ा करके उजली साड़ी में घर के कोने में नीचे सोती थी, थोड़ा सा पानी थोड़ा खाना खाना, उन्होंने पूरी अपनी जो फ्रूटफुल लाइफ था एज ए विडो के रूप में जिया, सिंगल मदर के रूप में जिया, लेकिन क्या रिमार्केबल लाइफ था वो, क्या पूरी दुनिया उन्होंने इंग्लैंड अमेरिका घूमी, उन्होंने किताबें लिखी, फंड रेज किया, इंडिया में आके उन्होंने इतनी बड़े बड़े विशाल जो हैं सैकड़ों एकड़ के जमीन पे उन्होंने अपनी इंस्टीट्यूट चलाई, शारदा सदन, मुक्ति सदन, और उसकी चीफ बनी। ये ये उनकी लाइफ थी। She travelled across India, around the globe. वो इंग्लैंड गई, अमेरिका गई, जापान गई, हांगकांग, दोबारा फिर से अमेरिका गई। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ट्रेवल अभी भी औरतें और इवन मर्द भी इंडिया के ड्रीम कर सकते हैं।
और अपने नाम से उन्होंने रमाबाई एसोसिएशन के नाम से अमेरिका में सोसाइटी फॉर्म किया। आप सोच सकते हैं। सी कन्वर्टेड टू क्रिश्चियनिटी, आप उस समय समझिए वो ब्राह्मण होकर के उन्होंने क्या स्टेप लिया, सबकी कितनी उन्होंने जो है तानाएं सुनी, लेकिन उन्होंने अपने मन की की, सेल्फ रिलायंट इंडिपेंडेंट क्रिश्चियनिटी अपनाना था, अपनाया उन्होंने। But took independent and critical view of some aspect of Christianity. उन्होंने क्रिश्चियनिटी से भी लोहा लिया, कहा कि नहीं तुम में भी डॉगमा है, तुम भी जो है मल्टीपल भगवान को मानते हो, ट्रिनिटी का कॉन्सेप्ट को उन्होंने चैलेंज किया, कहा तुम भी उतने ही मेल हेगोमोनिस्ट हो, तुम्हारा एंग्लिकन चर्च में भी वैसे ही पैट्रियार्की का है तुम्हारे समाज में जैसा कि हम हिंदू को छोड़ करके आए हैं, तुम भी वैसे रेशियलिज्म करते हो, तुम भी एक इंडियन क्रिश्चियन को जो है नीचा दिखाना चाहते हो, तुम वहां के जो इंग्लिश जो बिशप और नन है उससे हमें तुम तुलना में नीचे रखते हो। इस तरह की बातों को उन्होंने रेज किया। इनफैक्ट वहां खलबली मच गई कि ये किस टाइप की जो है क्रिश्चियन हमने बनाया, ये तो ऑथोरिटी ही नहीं मानती है। तो उनका ऑथोरिटी मानने का नहीं था, वो उनसे भी लड़ पड़ी। For women's rights she challenge the doctrine of Hinduism and institution of patriarchy. समझिए कि जो वो लड़ गई, उन्होंने कहा कि कुछ नहीं, राजा राम मोहन राय जो कहते हैं कि प्रिस्टाइन है वेद और उपनिषद और बाद में जो है वो अपभ्रंश हो गया है या बाद में वो फॉल्टी इंटरप्रिटेशन हो गया है, नो, उनका कहना था कि सभी कुछ में एक ही बात लिखी है कि औरतें बुरू, बुरी हैं, उनको उनको जो है दबाओ, उनको कुचलो, उनको जो है मोक्ष नहीं मिल सकता है, उनको केवल अपने पति के रास्ते ही जो है स्वर्ग मिल सकता है। इस तरह की बातें इवन वेद उपनिषद में है, इसलिए उसको भी नकार दिया। उन्होंने कहा कि हिंदुइज्म इटसेल्फ जो है वुमेन को नहीं स्वीकार करता है, ये पूरा समाज जो है पैट्रियार्किकल है, ये पूरा जो आर्यन समाज है वही पैट्रियार्कल है, और उससे मुक्ति का एक ही मार्ग नजर आया कि उन्होंने धर्म ही परिवर्तन कर लिया, लेकिन वहां भी लड़ती रही। तो इस तरह से समझिए कि वो किस तरह से टकराती थी और किस तरह के लोगों से, यदि हम लोग देखेंगे तो तिलक और वे मतलब बाल गंगाधर तिलक और विवेकानंद जैसे लोगों से टकराती थी। मेनी फर्स्ट्स, कई उनके साथ में उनके लाइफ में जो है प्रथम वो थी। फर्स्ट इंडियन वुमेन थी पंडिता का टाइटल लेने वाली, फर्स्ट थी कैजर हिंद का मेडल लेने वाली पहली महिला, भारतीय महिला, फर्स्ट वुमेन थी जिनका की किताब अंग्रेजी में यूएस में यूएसए में प्रकाशित हुआ, the high caste Hindu women. First women थी फेमिनिस्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया, ये तो आपको मैंने बताया। फर्स्ट इंडियन फेमिनिस्ट थी जिनको की वेस्टर्न वर्ल्ड से सपोर्ट मिला, उन्होंने इंटरनेशनल फेमिनिस्ट मूवमेंट में भाग लिया, उन्होंने पूरी दुनिया भर के जो डेवलप्ड कंट्री के औरतें थे उनको उन्होंने इकट्ठा किया, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, इंग्लैंड, और वहां से उन्होंने फंड लिया अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए। First Indian women to set up so many societies and written so many books literature. आपको मैंने कुछ यहाँ पे नहीं दिया, अभी कम से कम सात आठ और बुक और लिटरेचर उन्होंने लिखा, पूरे जीवन भर लिखती रही, और तीन चार उन्होंने समझिए कि इतनी बड़ी बड़ी सोसाइटी स्टैब्लिश की वुमेन के रिफॉर्म के लिए। ये उनकी एक्स्ट्राऑर्डिनरी लाइफ थी, ये उनका एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्ट्रगल था। आपको फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, उनके जीवन में कोई मर्द नहीं था, केवल पिता की पूंजी थी ज्ञान, संस्कृत और शास्त्रों का ज्ञान, उसी को उन्होंने अपना हथियार बनाया, सेल्फ रिलायंट बनी और शो किया। और सभी तरह के जो वर्जनाएं थी, रूढ़िवादिता थी, डॉगमास थे, प्रिटेंशंस थे, आडंबर थे, चाहे वो हिंदुइज्म हो, क्रिश्चियनिटी हो, और पैट्रियार्की यहाँ भी और इंग्लैंड में भी उनसे वो टकरा गई और टकरा करके भी वो सीधा निकली और सफल बनी लाइफ में। ये उनकी लाइफ की गाथा है, यही बताती है कि उनके थॉट क्या थे और यही बताती है कि एक लेडीज को क्या संघर्ष करना पड़ सकता था, जबकि वो अपर कास्ट से आती थी, पढ़ी लिखी थी, तब ये हालत थी। जो अनपढ़ हैं उनका क्या हाल होता होगा, ये आगे हम लोग देखेंगे। आइए देखते हैं कि उन्होंने अपने बुक, जो सबसे फेमस बुक थी the high caste Hindu women, उसमें Hindu women particularly high caste के लाइफ फेजेस को कैसे उन्होंने वर्णित किया है। उनके अनुसार से हाई कास्ट हिंदू वुमेन के लाइफ में तीन फेजेस हैं, चाइल्डहुड, मैरिज और विडोहुड। ऑफ कोर्स मतलब यदि जिंदा हैं उनके हस्बैंड तो वो मरेंगी तो उनकी लाइफ मैरिज में ही खत्म हो जाएंगी, otherwise she will become widow. उनका कहना था कि जो चाइल्ड मैरिज की जो प्रैक्टिस है, ट्रेडिशन है, जिसमें कि उस समय में मराठी जो ब्राह्मण गर्ल होती थी उनको आठ से दस वर्ष में ही शादी कर दिया जाता था, मतलब प्यूबर्टी के पहले शादी करनी है, समझिए क्या प्रथा थी। तो इससे होता क्या था कि उनको एजुकेशन तो मिलती नहीं थी और उनका इंटेलेक्चुअल ग्रोथ जिस समय हो रहा होता है, बॉडी जिस समय विकसित हो रहा होता है, उस समय ही स्टॉप करके उनको शादी कर दिया जाता है उसके बंधन में। तो it deny her physical and mental growth, वो भी उनका रुक जाता है, स्टंटेड ग्रोथ हो जाता है। अब शादी होती है, शादी करके जब वो अपने पति के घर आती है तो उनको हायरार्की जो ज्वाइंट फैमिली पैट्रियार्कल जो होती है उसमें सबसे नीचे रखा जाता है। वहां मेन सबसे ऊपर होंगे, सास ऊपर होगी, ननद ऊपर होगी, सबसे नीचे में जो है वो बहू को रखा जाएगा। फिर उसके बाद उनको ट्रेन किया जाएगा, कदम कदम पे उसके स्पिरिट को क्रश किया जाएगा और उनसे आशा की जाएगी मैरिड वुमेन से कि वो सबकी सेवा करे, घूंघट में रहे और किसी भी तरह से आवाज ना उठाए, सबके खाने के बाद खाए, एंड ऑल काइंड ऑफ उनकी लाइफ एक चूल्हे में बन जाती है। और यदि भगवान की उस पे मतलब कि कुदृष्टि हुई और ऐसे मिसफॉर्चून हुआ और उसके हस्बैंड की डेथ हो गई, तब जो उसकी लाइफ होती है वो किसी मौत से भी बदतर होती है इनके अनुसार से, और शायद सच भी है। इनका कहना है कि विडो जो है, दे आर एज विडो जो वुमेन है, high caste Hindu women, they are they were expected to shave their heads, बाल मुड़ा लेना है उनको कि वो बिल्कुल बदसूरत दिखे।
वियर व्हाइट साड़ी, कोई रंगीन साड़ी नहीं पहननी है, फ्लोर पे, हार्ड फ्लोर पे सोना है, बस उतना ही खाना है जिससे कि वो जिंदा रह सके, और किसी भी अच्छे फंक्शन, शादी ब्याह, ऑस्पिशियस फंक्शन में या पब्लिक फंक्शन में भाग नहीं लेना, क्योंकि वो अपशकुन माना जाता है, उनको अशुभ माना जाता है, मतलब पनौती माना जाता है। It is the manifestation of God's punishment inflicted on the woman for the crime she had committed in one of her previous birth. ये माना था कि पिछले जन्म में तुमने कोई गलत कर्म किए होंगे, पाप किया होगा, उसकी सजा तुमको मिली है कि तुम जो है विडो हुई है, उन पर ही दे दिया जाता, थोप दिया जाता है आरोप। अब विडो का भी क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग है। उनका कहना है कि सबसे अच्छी विडो वो है जिनका कि बेटे हैं और वो थोड़ी बूढ़ी है, उसको तो बहुत आराम से जीवन उसका कट जाता है क्योंकि बेटे उसकी रक्षा कर लेते हैं। फिर है कि बेटा नहीं भी है लेकिन बहुत बूढ़ी होकर के यदि विडो होती है तब भी समाज बर्दाश्त कर लेता है, उसको इज्जत से रख लेता है। उसके बाद थर्ड नंबर पे आता है वो विडो जो केवल डॉटर्स हैं, तो उसको बड़ी मुश्किल होती है लेकिन चलो वो जिंदा रहती है। और सबसे बुरी हालत नर्क जैसी हो जाती है जो चाइल्डलेस विडो है या जो चाइल्ड विडो खुद है, जिसका एक साल में ही हस्बैंड का डेथ हो गया या जिसको कोई बच्चा ही नहीं है, उन लोगों की हालत तो मौत से बेहतर है, बदतर है। इसलिए उनको वो कहते हैं कई लोग इसलिए सती हो जाती थी, कई औरतें जो है वो अकाल पड़ने पे, प्लेग होने पे खुश होती थी कि वो मर जाएंगी विडो होने के बजाय। और उनका कहना था कि विडो रीमैरिज से भी कोई खास फायदा है नहीं, क्योंकि बहुत लोग इस कर नहीं पाएंगे मैरिज, मैरिज के लिए जो उम्र होती है वो निकल जाती है, और उससे जो और जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है वो तो खत्म हो गई नहीं मैरिज वाली, उनको और डिस्क्रिमिनेशन झेलना पड़ेगा। सो दिस द वे वो जेंडर इशू को रेज करती हैं हाई कास्ट हिंदू वुमेन में स्पेसिफिकली। अब इन जनरल हम देखने की कोशिश करें, एक उनके जो बुक में जो हमने बताया कि तीन फेजेस में लाइफ को उन्होंने डिस्क्राइब किया। अब ओवरऑल बहुत सारे तो उसी बुक से निकल के आते हैं, लेकिन उनके जो थॉट को यदि हम कंसाइज करें तो जेंडर इश्यूज पे उनके जो व्यू हैं वो इस तरह से देखे जा सकते हैं। उनका मानना था कि तीन मेजर जो है जेंडर इशू, ऑफ कोर्स ये मराठी ब्राह्मण वुमेन के कॉन्टेक्स्ट में ज्यादा सुटेबल है, लेकिन अदरवाइज उनका कहना था कि सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो चाइल्ड मैरिज की है, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि अपरिपक्व एज में आठ से दस साल में जबकि शरीर विकसित हो रहा होता है, माइंड विकसित हो रहा होता है, उसी में स्टंट कर दिया जाता है, रोक दिया जाता है, उनके स्पिरिट को एक तरह से बांध दिया जाता है, वो खिल नहीं पाती हैं, फ्लरिश नहीं हो पाता है। और दूसरा उनका कहना था कि वो जब मैरिज में जाती हैं तो जिस तरह से समस्या होती है वो मैंने आपको बताया, वहां इक्वलिटी नहीं मिलती, उनके स्पिरिट को कुचला जाता है, जो पैट्रियार्कल परिवार है, पितृसत्ता, उसके सबसे नीचे तबके में उनको रखा जाता है। लेकिन यदि वो दुर्भाग्य से विडो बन जाती हैं तब जो उनकी हालत है, मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया, और ये उनका कहना था कि ऐसा क्यों होता है, ये थर्ड कारण से जुड़ा हुआ है। उनको ना तो एजुकेशन मिलती है ना उनका मेंटल विकास होता है। क्यों? फर्स्ट कारण के चलते, चाइल्ड मैरिज। तो जब वो विडो हो जाती हैं तो उनको ना तो कोई प्रॉपर्टी राइट है, ना कोई स्किल है, ना कोई एजुकेशन है, तो वो कर क्या सकती हैं। उन्होंने कहा कि मेरे जीवन को देखिए, मैं सब कुछ कर पाई विडो होते हुए, क्योंकि मुझे मेरे पिता माता ने जो है वो विद्या दी, मुझे स्किल दिया, तो मैं अपने जीवन को पाल पाई और इतने लोगों का मैंने भला किया। तो वो इंपॉर्टेंट है, how she linked education for women to child marriage and plight of women, plight of widows. तो तीन जेंडर इशू हैं। दो उनका कहना था कि मेजर सोशियो कल्चरल फैक्टर है जो इसको सपोर्ट करते हैं। एक है कि एंशिएंट जो हिंदू शास्त्राज हैं लाइक मनु स्मृतिज एंड अदर्स, और जो बाद में जो लीगल कोड बने लाइक दया भागा, मिताक्षरा एंड अदर, इन लोगों ने, इन दोनों ने मिल करके, मतलब शास्त्र और लीगल कोड ने वुमेन के सारे अधिकार को छीन लिए। ना केवल अधिकार छीने, उन्होंने वुमेन को डेमोनाइज किया। वो ये लिखा कि वुमेन जो है इविल है, फिकल माइंड है, नरक का नारी नरक का द्वार है, इस टाइप का, पुरुष को उससे बच के रहना चाहिए, वो एकदम सांप के जैसा, मतलब कि वो डस लेगी और बहुत सारी चीजें। और यहाँ तक इन लोगों ने, मतलब इन शास्त्रों ने कहा कि उसको मोक्ष का अधिकार नहीं है, उनको साल्वेशन वुमेन को केवल तब मिल सकता है जो पति को भगवान समझे, उसकी सेवा करे। जो संस्कार होते हैं, जो उपनयन संस्कार अदल, जो जिसको प्यूरिफिकेशन राइट बोलते हैं हिंदूज में, वो भी वुमेन से छीन लिया गया। उनको कहा गया कि तुमको केवल एक ही संस्कार मिलेगा, वो है मैरिज का। तो उनका कहना था कि शास्त्र और लीगल कोड ने बहुत बड़ा अन्याय किया है वुमेन के साथ में, और उसके बाद जो समाज ने उसको अपना लिया कस्टम के फॉर्म में, और फिर जब हजारों साल से कोई कस्टम होता है तो इनका कहना था पंडिता का कि वो जो है धर्म का रूप ले लेता है, तो फिर उसको आप तोड़ नहीं सकते हो। सेकंड इनका कहना था जो फैक्टर जो इसको सपोर्ट करती है जो जेंडर के डिस्क्रिमिनेशन को, वो पैट्रियार्की है, जिसमें कि पुरुष प्रधान समाज या पुरुष पितृसत्ता पितृसत्ता सत्तात्मक जो व्यवस्था होती है, जिसमें कि वुमेन को ना तो कोई प्रॉपर्टी राइट होती है, ना इनहेरिटेंस राइट होती है, उसको एक प्रॉपर्टी माना जाता है, उसको माना जाता है कि एक बस एक वस्तु है जो सन पैदा करेगी, पुत्र पैदा करेगी, जिससे कि वंश चलेगा, जो कि जरूरी है पैट्रियार्की में। यदि वो डॉटर पैदा करती है तो उसको हीन भावना से देखा जाता है, यदि बच्चे नहीं पैदा करती तो उसको तो समझो कि भगा दिया जाता है फैमिली से। तो ये उसके साथ ट्रीटमेंट पैट्रियार्की में होता है, जहां की मनुस्मृति कहता है कि उसको बचपन में पिता के अधीन रहना चाहिए, जवानी में पति के अधीन और बुढ़ापे में अपने बेटे के अधीन। तो इस तरह से एक अधीनता जो है, पराधीनता में उसको बंधन में रखा जाता है, बिना किसी राइट, बिना किसी लिबर्टी के।
उनका कहना था कि तीन तीसरा फैक्टर जुड़ गया है कॉलोनाइजेशन के चलते, जो ब्रिटिश कॉलोनियल रूल है वो अपने ट्रेडिंग और इकोनॉमिक इंटरेस्ट के चलते जो है वो सोशियो कल्चरल मैटर में इंटरफेयर नहीं करती है, क्योंकि उन्होंने देखा कि अठारह सत्तावन में विद्रोह हो गया जब उन्होंने सती प्रथा अदर खत्म किया, तो अब वो जो है गार्डेड अप्रोच लेती है। उनके अनुसार से ये मोरली अनजस्ट है कि अपने यहाँ तो वो सभी सिविल राइट्स देते हैं, लेकिन इंडिया में आकर के उनके पाँव ठिठक जाते हैं, क्योंकि यहाँ इकोनॉमिक मतलब बेनिफिट उनको दिखने लगता है। उनका कहना था कि तीन स्ट्रैटेजी जो है इस इंप्रूव कर सकती है वुमेन के कंडीशन को। एक है कि सेल्फ रिलायंस बनाओ, सेल्फ रिलायंट कैसे बनाओगे? दूसरा करो मतलब उनको एजुकेशन दो, वोकेशनल ट्रेनिंग दो जैसे मेरे माता पिता ने दिया, उनको प्रॉपर्टी राइट दो, इनहेरिटेंस राइट दो, उनको बाहर कैरियर, प्रोफेशनल कैरियर करने दो, उनको टीचर बनने दो, डॉक्टर बनने दो, स्कूल इंस्पेक्टर बनने दो, मिडवाइफ बनने दो, नर्स बनने दो, गार्डनर बनने दो, ये उसको करने दो। नेटिव वुमेन टीचर होनी चाहिए, वुमेन डॉक्टर होने चाहिए, वुमेन इंस्पेक्टर्स होने चाहिए, मतलब स्कूल इंस्पेक्टर्स एंड ऑल। उनका कहना था कि वुमेन ही वुमेन को लिबरेट कर सकती है, मैन से आशा मत रखिए। ये जो वेल एजुकेटेड लिबरल मैन है उनके अंदर में बहुत कालापन है, वो सब जो वुमेन को सब्जुगेट रखना चाहते हैं। इसलिए वुमेन को उन्होंने पूरे दुनिया भर से आह्वान किया, वहां से उन्होंने फंड इकट्ठा इकट्ठा किया। वेस्टर्न वर्ल्ड के डेवलप्ड वुमेन को उन्होंने आह्वान किया कि प्लीज अपने जो अनफॉर्चुनेट इंडियन जो तुम्हारी बहनें हैं उनकी मदद करो, और उन्होंने किया और उनके थ्रू तो इस तरह से उन्होंने इस मैटर को इंटरनेशनलाइज कर दिया। इसके अलावा उन्होंने बहुत इनोवेटिवली जो है वुमेन के सब्जेक्शन को इंडियन नेशन के डिग्रेडेशन से जोड़ दिया। उन्होंने कहा कि जो नेशन अपने वुमेन का नहीं ध्यान रख सकता वो अपना ध्यान नहीं रख सकता। उनका कहना था कि हम आज पराधीन हैं, सदियों से पराधीन रहे क्योंकि हमने अपने वुमेन का ध्यान नहीं रखा। कैसे? उनका कहना था कि दो तरीके से हम डिग्रेड हो जाता है वुमेन का सब्जेक्शन होने पे। पहला कि जब मैन जो है बुद्धू वाइफ के साथ रहता है, इग्नोरेंट वाइफ के साथ रहता है, जिसका मेंटल या शारीरिक विकास नहीं हुआ है, तो वो खुद जो मर्द होता है वो सुस्त और स्लेवली स्लेवरी लविंग, मतलब उसको तो एक स्लेव चाहिए जिसके ऊपर डिपेंडेंट रहे, हमको खाना दो, पीना दो, पैर दबाओ, तो वो जो है स्लेवरी लविंग डिपेंडेंट बन जाता है। ऐसे मर्दों से कभी देश की रक्षा नहीं हो सकती है। दूसरा उनका कहना था कि जब वीक ऑपरेस्ड मदर होगी तो वो वीक जो है बच्चे पैदा करेगी, नेक्स्ट जनरेशन पूरा वीक बनेगा, तो फिर क्या वो देश की रक्षा करेगा। तो इस तरह से उन्होंने जो है वुमेन्स के सब्जेक्शन को इंडियन नेशन के डिग्रेडेशन से जोड़ दिया। तो इस तरह से उन्होंने एक बहुत ही पुरजोर तरीके से जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को उठाया अपने टाइम में, जो आज भी बहुत रिलेवेंट है। अब यदि देखें कि उनका जो विचार क्या था, उनकी जो सलाह क्या थी, ये तो हम लोगों ने देखा, लेकिन उन्होंने एक्चुअल में बहुत कुछ किया। क्या किया gender issues पे?
ये तो पहले तो उन्होंने अपना जो जीवन जिया, वो अपना जो उनका मोटो था सेल्फ रिलायंस फॉर वुमेन, आपने देखा उनका जीवन खुद वही दर्पण था। हम सेल्फ रिलायंट बने क्योंकि हमें जो है एजुकेशन मिला, उसी के बूते पे बने और हमने लोगों को पढ़ाया भी। तो जो उनका तीनों विचार था वो उनके खुद जीवन में समाहित था और कोई मैन उनके लाइफ में नहीं था। मैं तीसरी बार बोल रहा हूँ, she not only earned her living but raised enough resources to set up multiple society for women. केवल अपना जीवन नहीं जिया, अपनी बच्ची को नहीं पाला मनोरमा को, लेकिन उन्होंने तीन चार ऐसे बड़े बड़े इंस्टीट्यूट बनाए। 600 एकड़ में उन्होंने मुक्ति मिशन बनाया जहां पे चर्च है, हॉस्पिटल है, हॉस्टल्स हैं, मैंगो ऑर्चर्ड है, वहां पे डेयरी फार्म है, पूरा सेल्फ सफिशिएंट था। एक उनका मतलब कि यूटोपियन कम्युनिटी था, जैसे कि ओरे गांव में भगवान रजनीश जैसा बसाया था ना, उस टाइप का जो है उन्होंने मुक्ति मिशन बसाया। सी अंडरटुक लेक्चर टूर्स, पूरे इंडिया में उन्होंने संस्कृत में लेक्चर दिया, पूरे दुनिया में घूम घूम के लेक्चर दिया, अमेरिका में घूम के लेक्चर दिया, डिबेट किया, उन्होंने पब्लिश किए कितने ही बुक जो मैंने आपको बताया, पंपलेट उन्होंने, फैम्पलेट उन्होंने छापे वुमेन के इशू को रेज करने के लिए, लेटर लिखा, पिटिशन लिखा, एविडेंस दिया। आपने देखा हंटर कमीशन में इस तरह की उन्होंने पेपर में आर्टिकल लिखे और पार्टिसिपेट किया पॉलिटिक्स में, इंडियन नेशनल कांग्रेस में, इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने पार्टिसिपेट किया, हर जगह वुमेन की इशू उठाया, all for raising women's issue और वुमेन को कैसे जो है सेल्फ रिलायंट बनाए। सी टुक हेड ऑन, मतलब फाइट उन्होंने पैट्रियार्की से लिया और डॉगमा जो है, जो हिंदुइज्म और क्रिश्चियनिटी दोनों से वो टकरा गई। इसको मैं फिर से नहीं कह रहा हूं क्योंकि मैंने पूरे डिटेल में बताया आपको किस तरह वो दोनों ही से टकराई वो। She helped women, widows, orphan children, single mothers किस तरह से। पहले तो उन्होंने जैसा बताया कि फर्स्ट जो उनका पुणे में 1882 में जब वो बंगाल से लौट के आई थी, मैंने आपको बताया कि आर्य महिला सभा उन्होंने स्थापित किया था, एक फोरम था जहां पे वुमेन मिलती थी, वुमेन के इशू को डिस्कस करती थी और अवेयरनेस जो है क्रिएट करती थी। उसके बाद उन्होंने जो है पूरी अपनी जो फॉरेन विजिट के पैसे को मिला करके शारदा सदन खोला पुणे शहर में, to provide shelter, educational, vocational training देती थी हाई कास्ट हिंदू विडोज को, सिलाई कढ़ाई, मिडवाइफ की ट्रेनिंग, टीचर्स ट्रेनिंग, उनको अपने ही पांव पे खड़ा करती थी और कि डिग्निटी से तुम जी सको, केवल ये नहीं कि हमारे आश्रम में आके बस जिंदा रहो, ऐसा नहीं था उनका, पूरी ट्रेनिंग देती थी। ये शारदा सदन था। बाद में उन्होंने और उसको बड़ा किया, 40 किलोमीटर दूर वो चली गई केद गांव में, वहां पुणे में, वहां उन्होंने 600 एकड़ की जमीन उन्होंने खरीदी। इतना उनका विजनी विजन था कि शारदा सदन के टाइम में ही वो जमीन वहां खरीदती जा रही थी। वहां उन्होंने मुक्ति मिशन बनाया जो उनका दायरा पूरा बड़ा कर दिया। अब वहां पे विडोज के अलावा जो है अनमैरिड वुमेन एंड गर्ल्स आ रही हैं, एबंडेंट वाइफ्स आ रहे हैं, ऑर्फेन चिल्ड्रन आ रहे हैं और victim of terrible famine and plague, जिससे कि उनके फादर मदर की डेथ हुई थी, वो सबको उन्होंने उन्हें अपने आंचल में समेट लिया और वो पूरी तरह से क्रिश्नरी क्रिश्चियन मिशनरी के तौर पे उन्होंने काम किया, जैसे मदर टेरेसा ने काम किया था अपने जीवन के पंद्रह साल लगभग शांति से वो काम करती रही, पूरे लाइमलाइट से दूर। इस तरह का उनका कंट्रीब्यूशन था जेंडर इश्यूज पे जो हम लोगों ने डिस्कस किया। यहाँ पे एक बात फिर से बताएं कि उन्होंने स्त्री धर्म नीति लिखी, लिखी थी, जो कि उनकी अपनी ऐसी कोई सोच खास उसे मैच्योर नहीं हुई थी। उन्होंने हाई कास्ट हिंदू वुमेन लिखा जिसमें उनकी पूरी सोच निखर करके आती है, एक रेडिकल फेमिनिस्ट विचारधारा जो पूरी दुनिया में फेमस हुई। और ये जो तीन जो उन्होंने सोसाइटी खोले, ये उनके मेन कंट्रीब्यूशन थे gender issues पे। इसके अलावा कि उन्होंने पूरी दुनिया में घूम घूम करके जो है उसको अवेयर किया, इंडिया में भी और पूरी दुनिया में भी, और सभी से वो टकराई, तिलक और विवेकानंद जैसे लोगों से टकराई, खास करके तिलक से पॉलिटिकली, और इतने लोगों को साथ भी लिया, वो भी हम लोग देखेंगे। अब क्रिटिसिज्म जो मैंने आपको कहा, शी वाज क्रिटिसाइज, बहुत चीजों के लिए उनकी क्रिटिसिज्म की गई। पहला किया गया कि कैसे उन्होंने क्रिश्चियनिटी अपना लिया हिंदू धर्म को छोड़ के, ये तो बिल्कुल पथ भ्रष्ट हो गई। और कैसे वो क्रिश्चियन वुमेन का साथ लेती हैं, क्रिश्चियन मर्दों का साथ लेती हैं, यूएसए इंग्लैंड से, इंडिया की जाके बदनामी करती हैं वहां पे, और यहाँ पे अपने मिशन शारदा सदन में जो है वो क्रिश्चियन बनाती हैं, मतलब कन्वर्सन करती हैं, ये तो बहुत बड़ा अपराध था, अभी भी है, उस समय भी था। और कैसे वो जो है हर चीज पे अटैक क्यों करती हैं, हिंदुइज्म पे क्यों अटैक करेंगी कि वेदा और उपनिषद तक जो है वो औरतों का बुराई करता है, और जो जितनी प्रिवेलिंग सोशल नॉर्म है खास करके नारियों से रिलेटेड कि नारी को कैसा बिहेव करना चाहिए, कितनी उम्र में होनी चाहिए, पति के साथ उनका कैसा बिहेवियर होना चाहिए, परिवार में सबको क्यों तोड़ना चाहती हैं वो, ये बिल्कुल गलत है, ये जो है पथभ्रष्ट कर रही हैं और औरतों को। इस बात पे उनकी बुराई होती थी। इनकी बुराई इस पे भी होती थी कि किस टाइप का खराब अनकन्वेंशनल और रिवेलियस लाइफ जीती हैं, 22 साल की उम्र में शादी कर रही हैं, वो भी लो कास्ट से, और विधवा के बाद भी विधवा का जीवन नहीं जी रही हैं, फॉरेन जा रही हैं, घूम रही हैं, पब्लिक मंच पे भाषण देती हैं, पब्लिक लाइफ जी रही हैं, ये तो बिल्कुल गलत है। उनकी बुराई की जाती थी कि अपना टैलेंट उन्होंने यूज नहीं किया नेशनल मूवमेंट के लिए, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन के लिए, या नेशनल कॉन्शियसनेस बनाने के लिए नहीं किया, बल्कि उन्होंने जो है अपना एक क्रिश्चियन मिशनरी टाइप का जो लाइफ था वो जिया, उसके लिए उनकी बुराई की जाती है। उनकी बुराई की जाती है for exposing worst part of Indian social tradition to western Christian world, कि आपने तो हमारा कच्चा चिट्ठा खोल दिया, भेद खोल दिया, या बढ़ा चढ़ा करके आपने अपना काला अध्याय दिखा दिया, हाई कास्ट हिंदू वुमेन लिख करके वो क्या सोचते होंगे, इंडियन कितने पिछड़े हैं, और वो खुश होते होंगे कि हाँ इसलिए तो ये बारबेरिक है, हम सिविलाइजेशन मिशन चला रहे हैं इनके ऊपर में, तो आपने तो उनको हेल्प किया, उनको खुश खुशी पहुंचाने के लिए आपने हम लोगों का गंदा चेहरा जो है वर्ल्ड को दिखाया। इस पे उनकी बुराई की गई। उनकी इस पे बुराई की गई कि कास्ट सिस्टम के बारे में उनके विचार जो हैं वो बहुत एम्बीवैलेंट थे। एम्बीवैलेंट मतलब कि बहुत ज्यादा वो क्रिटिकल नहीं थी, उनका विचार लगभग वैसा ही था जैसे कि लिबरल मेल का उस समय में था। उनका कहना था कि भाई कास्ट सिस्टम तो शुरुआत जब हुई थी वर्ण व्यवस्था तो वो एक इकोनॉमिक डिवीजन था, स्किल पे बेस था, जो जो अच्छा काम कर सकता था, एप्टीट्यूड था, वो समाज में वो काम किया। लेकिन बाद में वो थोड़ी जो है अपभ्रंश हो गया, एक तरह से फॉल्टी हो गया, क्योंकि वो वंशवादी हो गया, मतलब जन्म से वो आधारित होने लगा, कर्म से नहीं, तो उसमें बुराइयां घुस गई और प्यूरिफिकेशन अदर्स, उसको सुधारने की जरूरत है। लेकिन एज सच कास्ट व्यवस्था पर उन्होंने चोट नहीं की। यहाँ तक कि उन्होंने शारदा सदन में केवल अपने हाई कास्ट हिंदू वुमेन को ही एंट्री दिया, ये उनकी बहुत बड़ी बुराई की जाती है। इसके अलावा उन्होंने कभी कोई खास छोटी जाति को औरतों के लिए कोई खास बात कही नहीं कभी। वो हमेशा उनका मानना था कि हाई कास्ट हिंदू वुमेन को बहुत ज्यादा परेशानी होती है। इसके अलावा आ, मतलब पूरी कास्ट सिस्टम, एक बात और उन्होंने ये कहा कि वुमेन और लो कास्ट एक हैं। यहाँ पे वो थोड़ी लो कास्ट को अपने कैटेगरी में लेती है। उनका कहना था कि दोनों ही को संस्कार नहीं दिए जाते हैं, द्विज वर्ण की तरह दोनों को ही जो है मोक्ष की प्राप्ति उनके लिए संभव नहीं है और दोनों को एक तरह से आउट कास्ट रखा जाता है। तो यहाँ इस तरह से उनके कास्ट पे विचार थे। मैं इसलिए इतना बोल रहा हूँ कि आपको एग्जामिनेशन में यदि उनके कास्ट पे विचार आए तो आपको ये सब लिखना चाहिए। उनके जो बहुत फेमस क्रिटिक थे वो बाल गंगाधर तिलक थे। वो अपने केसरी में उनकी बहुत बुराई करते थे, इवन उनके मरने पे भी उन्होंने नहीं छोड़ा और उनकी एक तरह से जिसको आप बोल सकते हैं जो मरसिया पढ़ा जाता है उस पर भी उन्होंने जो है उनकी बुराई की। ये तो बहुत गलत था। इवन विवेकानंद जैसे जो है महान ज्ञानी, क्योंकि वो उसी टाइम में, मैं आपको दूसरी बार बता रहा हूं कि शिकागो में जब वो गए थे उसी टाइम में लगभग जो है वो रमाबाई भी उस आसपास में थी, तो उन दोनों में तकरार होती थी, एक दूसरे को लेटर से वो बुराई करते थे, पेपर में भी छपते थे, तो विवेकानंद से भी उनका तकरार हुआ था उनके। लेकिन बहुत सारे सपोर्टर भी बहुत थे जो बहुत फेमस थे। केशव चंद्र सेन जो ब्रह्म समाज चलाते थे, राजा राममोहन राय के उत्तराधिकारी, वो उनको उन्होंने बंगाल बुलाया था। ज्योतिबा फूले जो सत्य शोधक समाज चलाते थे, छोटी जातियों और औरतों के लिए बहुत उन्होंने काम किया, वो उनके बहुत बड़े समर्थक थे। महादेव गोविंद रानाडे जो प्रार्थना समाज चलाते थे और उनकी पत्नी रमाबाई पंडिता वो उनकी सपोर्टर थी। डी के कार्वे जिन्होंने की उनकी शारदा सदन की विडो से शादी किया और बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बाद में खोले, वो समर्थक थे। और गोपाल हरि देशमुख जिसको लोक हितवादी कहते हैं महाराष्ट्र में, वो भी उनको जो है सपोर्ट करते थे। तो काफी बड़े बड़े लोग सपोर्ट भी करते थे, लेकिन कई लोग जो उनके क्रिटिक भी थे, इसमें बहुत कोई फेमस भी थे। यदि हम तेजी से उनका ओवरऑल असेसमेंट करें, काफी चीज में रिपीटेड है। She led an extraordinary life of her own choice at her own terms, ये तो बिल्कुल क्लियर है। To raise voice of her country's women, she broke the norms of both prevailing social customs and patriarchy. दोनों से वो टकरा गई, इतनी बड़ी बात थी। She challenged Hinduism, Hinduism को चैलेंज सीधा कर दिया, पैट्रियार्की को किया, and hypocrisies and pretensions of the male liberals, for that she was erased from history, उनको हटा दिया गया हिस्ट्री से। अब जाके फिर हम लोग रिकवर कर रहे हैं। उन्होंने जीवन भर वो लड़ाई करते रहे मल्टीपल फ्रंट पे, against traditional and patriarchal Indian society, patriarchy in Anglican church, वो वहां भी भिड़ गई कि वहां भी पैट्रियार्की मैंने बताया, रेशियलिज्म और कॉलोनिज्म से भिड़ गई।
Dogmas in both Hinduism and Christianity, उससे वो लड़ गई। She lived in a world more backward than her vision. ये मीरा कौशाम्बी जो प्रोफेसर हैं जिन्होंने बहुत काम किया है पंडिता पे, उनका ये कहना था कि she lived in a world more backward than her vision. वो दुनिया जो है उनके साथ चलने वाला नहीं था, वो बहुत पीछे था उनके दिमाग से। और जो गौरी विश्वनाथन जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर, उन्होंने बहुत कुछ इस पे लिखा। उन्होंने कहा hence she and her works were not understood by her own generation to whom it appeared confusing, inconsistent and even contradictory. मतलब समझ ही नहीं पाए लोग उनको, तो इसलिए उनको नकार दिया गया एक तरह से। डियर स्टूडेंट्स, ये रेफरेंसेस है, आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा मैंने कई अन्य जगह से लिया है, मैं पूरी यहाँ पे नहीं दे पा रहा हूँ। एंड मुझे पूरी आशा है कि आप शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, कमेंट करेंगे मेरे पैशन को बनाए रखने के लिए और इन मीडियम से मुझसे रीच करेंगे। Thanks for watching, good wishes, be safe.